परादे भाई वेलो गाईज आज की बेटल है हमारी इन सबी बेटलेट के बीक बेड़ जो की मैटल जनरेशन मेटल फ्यूजन से हैं और उनके अगेंस्ट में है हमारा थौर बेड़ जो की अवेंजर्स का बेड़ है तो देखते हैं इन में से कौन जीता है मुझे लगता है इसमें तो शायद मैटल को जीतना चाहिए पर फिर भी देखते हैं गाइस यह काफी जादा स्ट्रोंग है देखना पड़ेगा कौन जीते हैं तो ऐसा करेंगे हर एक बे के साथ दो-दो राउंड करेंगे फिर जो इसक बहुत बढ़िया पहली बैटल करते हैं पेगसिस के साथ रिडवन को शूट देखते हैं पेगसिस हरा पाता है या फिर नहीं हरा देने चीए वैसे देखते हैं वही तगड़ी टक्टर हो रही है वो कम ओन भाई लोवर अटैक कर रहा है पेगसिस फिर भी वो हिल नहीं रह एक बार फिर से करते हैं पेगसिस के साथ ही दूसरा राउंड इस बार फिर से हम थोर बेवलेट को पहले वेज़ंगे फ्रीडवन गो शूट जब तक ये घूम रहा है पेगसिस को तैयार कर लेते हैं फ्रीडवन गो शूट अपकेई ओ भई तगड़ी टक्र दे रहा है भ कर.. भाई लोर अटेक से वैसे डिसदवानेज होता है हायर बेवलेड को बट्टी हारी हारी नीरा एवन की पेगसिस को भी बीट कर दिया इसने थोर बेवलेड ओपी मैं चलिए नेक्स बैटल करते हैं हमारा थोर बेवलेड और ये आगया अपना लियोन इन दोनों की battle करते है देखते हैं इन में से कौन जीता है तो guys पहले बेज़ेंगे थोड बेवलेट को 3-1 go shoot इस टाइम रिपकोड लॉंचर का यूज़ करते है 3-1 go shoot ओ नाइस lower attack शायद रिपकोड लॉंचर से जीत जाए बेभी यह थोड़ जादा powerful होता है ना देखते है okay पूरा पुरा पगड़ी टकर दे रहा भाई लियोन हार नहीं माल रहा guys जिसका भी फेवरेट है लियोन भाई सही में फेवरेट चीज है okay come on लियोन वाई stamina battle में तो कोई नहीं हरा सकता फेवरेट को बिकोज इसका stamina सच में बहुत ही जादा है सबी से जादा होगा अगर मैं एक बे को दो बार भी spin कर दूना और फेवरेट को एक ही बार तो यह फिर भी जीत चाहेगा stamina battle में और पहला round जाता है फेवरेट के नाम लियोन को भी बीट कर दिया इसने second round की तरफ बढ़ते हैं तो आता है मरा second round guys should one go shoot very good लियोन को पूरी power के साथ should one go shoot come on भाई इस बार तो हरा दे पूरी power के साथ launch किया मैंने इस बार लियोन ने तो देखते हैं हरा पाता है या नहीं come on लियोन बहुत तगड़ी टकड़ दे रहे हैं दोने एक दूसरे को भाई ये imbalance होता ही नहीं है थोर बेवलेट पता नहीं क्यों जितनी मज़ी ट्राइ कर ले लियोन या कोई भी बेवलेट imbalance होता ही नहीं है ये को कि तगड़ी टकड़ दे रहा है oh man come on लियोन तुम हरा सकते हो नहीं हरा पाया गाइज थोर बेवलेट ने दो मैच जीत ली है मेटल फ्यूजन बेस के खिलाफ एवन की नाव चलिए नेक्स बैटल करते हैं हमारे बुल के साथ उसकी अगली करेंगे लियोन के साथ इस टाइम बैटल करेंगे इन दोनों की थोर बेवलेट और आगया अपना लियोन देखते हैं कौन जी फिर से पहले लॉंच करते हैं थोर बेवलेट को थ्रिड वन गो शूट पूरी पावर के साथ उसके आगया आगया बुल थ्रिड वन गो शूट का यह करेंगे लिए काफ पता है यह कार्थियर उभी यह आएगी वेबी मुत कौन हुए भी कम नहीं है दोनों ही तगड़ें हैं फिर अन suitcase को रोज चूट करंगा पिकिस मेन में पावर और स्टेबिल्टी के मामले में फोर बेवलेट को तो कोई नहीं हरा सकता काईस। सिरियस की बात है। देखते हилась बूल कर पाता है या नहीं। इसके चांस्स तो नहीं लगे बट फिर भी देखते है। मैटल का ये बोट होता है कि अगर स्टैम्ना वेटल तो स्लो होजाता ہा मैच बोट जाधा। देखते हैं कमून कमून बुल हरा सकते हो यार तुम तगडी टकर चाहिए एक तोग पीठ हो जाएगा कमून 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 बस एक और हिट अरे नहीं बनेगी बात यार बुल हार गया सेकंड राउंड करते हैं गाइस इन दोनों का भाई हार ही नहीं रहा है यार यह तो 3-1 गो दो शूट उसके बाद आता है बुल 3-1 गो शूट अब तो वीड कर दे डरेक्ट दो डारेक्ट इस कमून कमून रा सकता है बही तगडी टकड चाहिए दो डिरेक्ट इस आता है यह तो नों की स्पिन से मोगी है गाईस वैंस दो रही तगड़े बेज हैं बट हरा नहीं पारा आज पता नहीं क्या किसमत खराब है पैटल बेज की हरा नहीं पारा अगली पैटल होगी नाइटनिंग एल ड्रैगों से और यह हरा दिया थोर बेजड ने किसे भी प्सक्राइब रक्त ह nourpies अब आता है गाइज मैən मैच इन सबा हो बैजच इन डूर पमच पीच थोर भी बेजड और एल ड्रैगों अब सारी इज़त मैटल बेज की मैटल No के हाथ में, चलिए देखते हैं कौन जीता है, ऐली बैटल, गाइस, फिर से थोर बेवलेट को पहले बैशते हैं, 3डवान गो, शूट, ऑके उसके आगए आता है हमारा, 3डवान गो, शूट, रा देखते हैं वही, ओ, थोर बेवलेट को रा दिया इसने, वाट ओ हिट मैं एल्ड्राइगो ने थोर बेवलेट को अरा दिया बाहर सीधा स्टेडियम आउट गाइस एल्ड्राइगो पीन दा चैट बोई जिस जिसका भी फेवरेट है ओपी इन दा चैट ओके चलिए सेकंड राउंड की तरफ बढ़ते हैं भाई ऐल्राइगो ने जिस हिसाब से उठाके मारा है ना मजा आगया देखके त्रिडवण को शूट येस सेकंड राउंड इनका देखते हैं कवन इता है त्रिडवण को शूट ओफिट से हरा दिया गाईस भाई ऐल्ड्राइगो नी अर रहा ओ मैन ऐल ड्रेगो तभी इससे एमपरर कहते हैं किंग ओफ एमपरर थोर को भी हरा दिया इसने मैं अधर एल ड्रेगो पी नच एट वाइस मज़ा आगया बैटल देखे कोई नहीं हरा पाया इन में से गाइज जस्ट की ऐल ड्रेगो ने बीट कर दिया इसे मज़ा आगया देखके वो एलड्रागो ओपी देखिए मैंने ये कंबिनेशन बनाया था इसका अगर आप भी बनाना चाहते हो तो बना सकते हो ये एलड्रागो का फेस बोल्ट है ये इसका वील और वील इसमें मैंने एमसील बड़ी हुई है ये वही फेक वाली टिप है जिसकी बीच में से निकाल दिया मैटल बड़ तो फिर ये अटैक टाइप की तरह भीएव करता है ऐसे करते हैं ये वाली टिप पेगसिस में लगा के देखते हैं क्या वो हरा पाता है फिर तो टिप लग चुकी है गाइस जैसे क्या आप देख सकते हैं अटैक पावर वाली देखते हैं क्या अब ये थोर बेवरेट को हरा पाता है पेगसिस ओके ठीड़ वन गो शूट पहले आगया थोर बेवरेट पेगसिस कम ओं ठीड़ वन गो शूट आपके अरे खुदी बाहर चला गया यार ये तो भाई अंदर खेलो अंदर दबार से लॉंच करना पड़ेगा चलिए फिर से करते हैं जल्द से जल्द लास्ट मैच होगा ये रवन गो शूट रवन पेगसिस आजा भाई हाथ में रवन गो शूट ओ डरेक्ट बाहर हाँ ग्याई पेगस असी इस बार भीट कर ही दिया फाइनली थार बेवलेट को स्टेडियम आउट से हराया गाईस इन सिरफ स्टेडियम मोच से हरता है को बैटल करते हैं देखते हैं को भाई है बस एक फिब कर दो विब चलए का इससे सिरफ सुट्यम ₮ कर दो ठ advanced then नी तो नी हारता भाई ये मैंने अगर इसके अंदर MC लिया कुछ भारी भरती है ना फिर तो हराना बहुत ही जादा मुश्किल हो जागा इसे में लॉंच कर देते हैं देखते हैं फिर हरा पाता है या नहीं त्रिवन गो शूट अपे टिक जा भाई इसकी टिप है ना जो वह सीधी रहे गई तो ठीक ही तो ओ देखो खुदी बाहर चला जा रहा है तीन चार बार हो गया यासे कैसे चलेगा त्रिवन गो शूट अंदर रही हो अंदर रही हो अंदर रह गया फिरता हो रादवा वो डिरेक्ट इट वही थोर बेवलेट देख लो चार बार मैंने लॉंच किया इवन लास्ट टाइम तक टिका हुआ है थोर बे क्या ही बोलें अब भी अगर जीत गया रहे है तब तो भई हदी हो जाएगी और जीत गया गाईज भाई लास्ट में भी जीत गया अलगी चल रखा इसका तो डैम गाईज थोर बेवलें ने पेकसिस को एवन की मैंने टिप भी चेंज कर दे तब भी रहा दिया तो यही था बस इस बैटल के लिए गाईज अगर आपको बैटल पसंद आए तो लाइक कर देना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करके ही जाए वैल एल ड्राग ओ पी इन दा चैट गाईज इसने थोर बेवलेट को भी हरा दिया दो बार स्ट्रेडियम आउट किया और इतनी जोर से की थोर बेवलेट बाहर पड़ा जाके तो थैंक यू फोर वाचिंग दिस वीडियो गाईज आप यू लाइक इट फ्रीस्टाइल बेडर ओरन आउट